नमस्कार आसानपल के इस एपिसोड में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है और सावन का महीना जैसा की लगा हुआ है सावन का महीना भगवान भोले नात की पूजा होती है और हम पूजा तो करते ही है साथ में जो सुहागन इस्तरिया होती है लड़िकिया होती है तो ह हम लोग क्या करते हैं कि चोड़ियां भी पहनते हैं तो सावन के महीने में खासकर हरी चोड़ियों का जादा महत होता है क्योंकि जो हरी चोड़ी होती है वो हरयाली का प्रतिक होती है यह नकारात्मा कूर्जा को दूर करती है हम इस चीज़ से भी अंदाजा लगा सकते हैं कि सावन का महीना जब लगा होता है उसके पहले हमारी जो धर्ती होती है वो रूखी सूखी होती है और जो बनस्पतियां वो भी सूखी होती है और जैसे सावन का महीना लगता है बारे शुरू होती है और सावन का महीना लगते ही पूरी धर्ती एकदम हरी भरी हो जाती है और ज की प्रसन्यता से जो सुहाग निस्त्रियां है तो उनको आशरवात मिलता है जब o уже हरी चूडियां पहनती हैं इसलिए सावन के महिने में हरी चूडियों का बहुत ज़्यादा महत्त होता है इसके साथ यदि हम बात करें कि फरी चूडियों के अलाबा यदि हम बारा महीने जो चूडियां पहनते हैं कप कौन सी चूडि पहनना चाहिए किस इस्तिती में नहीं पहनना चाहिए यदि हम दूसरे को चूडि दे रहे हैं तो कप दें या ना दे तो यह सारी जानकारी मैं आपको देने वाली हूँ हम बात करें metal की तो metal की चूड़ी कोई सी भी metal हो सकती है आप कंगन चूड़ी कुछ भी पहनते हैं तो artificial यानि और सोने-चांदी काभी उसमें रहता है कि सोने-चांदी की भी यानि metal में आता है तो आप कोई भी चूड़ी पहन सकते हैं लेकिन आपको एकदम से metal नहीं पहनना है यदि आप गोल्डी भी पहन रहे हैं तो गोल्डी की आप चूड़ी कंगन कुछ भी पहन सकते हैं तो आप कांच के साथ में ही पहनेगे जबी वह सुबता को बढ़ाती है आप यदि सौने की चूड़ी पहनते हैं तो ये आपके एश्वार का आपके भोग बलास का प्रतीक होता है आपकी ये एक संपनता दरसाता है तो सौने की चूड़ी पहनना बहुत अच्छा होता है क्योंकि ये ब्रहस्पती गुरू का प्रतिनेदित भी करता है और ये हमा दूसरी धातू की बात करें तो दूसरी धातू में है चांदी, तो चांदी का कंगन है, चूडिया है, तो ये सुहागन इस्तरिया है, महिला है, तो उनको नहीं पहनना चाहिए, क्योंकि चांदी महिला यदि पहनती है, वैसे तो संतान सप्तियों का ब्रत रहा जाता तो उसम हम चूड़ी पहनते हैं, जो बच्चों की तरक्की के लिए होता है, हमारी संतान की समरद्धी और लंबी आईउ के लिए होता है, उसका प्रतीक माना जाता है, लेकिन इसके अलावा, यदि हम भरबर हाथ के चांदी की चूड़ीया पहने, तो यह हमारी सुबता को कम करता है, ये हमें नहीं पहनना चाहिए तो चांदी की चूड़ी वैसे तो पहले की समय में और आज भी चांदी की जूड़ी बनती है हातों के लिए तो पहनी जाती है लेकिन आप उसको काच की चूड़ीों के साथ में ही पहने आप उसको अलग से ना पहने तो इस चीज का आप विसेज ध्यान रखें, वैसे तो संताम सप्तमी को चांदी की कड़े पहनते हैं, कंगन पहनते हैं, और अंगोठी भी पहनते हैं, तो वो एक अलग बात है, लेकिन साधारण में इसको नहीं पहनना चाहिए, इस पेसली सिर्फ चांदी-चांदी की जरूर बने रहे हैं, और जो लाल नंग होता है, वो हमारी सुपता का प्रतीक होता है, इससे पॉजिटिविटी आती है, और इसके साथ सथ जब हम चूडिया पहनते हैं, तो इसकी खनकनाहट से घर में पॉजिटिविटी आती है, सकारात्म उर्जा का प्रभाव बढ़ता तो महिलाओं को जरूर काच की चूड़ियां पहनना चाहिए यदि आप वरकिंग है ज्यादा चूड़ियां नहीं पहन सकते हैं तो आप कंगन पहनिए और इस बात का भी आप ध्यान रखें कि कंगन मैटल का नहीं होना चाहिए कंगन सिर्फ चूड़ी का होना चाहिए यानि खनखनाती चूड़ियां हमारी खुशी को तो बढ़ाती ही है लेकिन यदि इसमें एक आत चूड़ी चटकी हो तो उसे आप तुरूंत अलग कर दें क्योंकि चटकी चूड़ियों से मन खिन रहता है मन में एक दुविदा सी बनी होती है मन आप्रसन टाइप कर रहता है तो इ क्योंकि सफेद रंग की चूड़ियां आप यदि पार्टी में जा रहे हैं तो आप जरूर पहन लीजिए यदि आप की ड्रेस उस तरह की है तो मैचिंग में पहन सकते हैं लेकिन आप यदि साधी समारू में जा रहे हैं या पूजा में जा रहे हैं तो आपको एकदम सफे क्वारे में जा रही हैं तो आप इस चीज को एवाइट करिए तब आप यह चूडियाँ ना पहने बैसे तो अपनी अपनी मर्जी है लेकिन पुरानी परंपरा है मैं उसको बता रहे हूं और दूसरा कलाराता है काला कलर तो वैसे तो काला कलर होता है तो बहुत सारी ऐसी साधियां होती हैं बहुत सारी ऐसे धर में समाज हैं जहां पर हिंदु धरम में जो काली चूड़ियां को बहुत जादा महात होता है क्योंकि साधी में इसको हम कचेला की रूप में पहनते हैं ये नेगेटिविटी को दूर करता है तो ये साध में और हम इसे पहनते हैं तकि नकारात्मकूर्जा से बच सके जू नहीं दुला ने नकारात्मकूर्जा अबी ना हो लेकिन इसके अलावा स्वहागन इस्तियों को एक दम भरबर हाथ के काली चूड़ियां नहीं पहनना चाहिए यह अच्छा भी ऐसी सम्मानिय इस्तरी है तो आप उनको चूड़ी पहनने के पहले जरूर कहिए जब भी आप नई चूड़ीयां पहनते हैं तो मातारानिय को आप इस पर्स करवाईए आप अपने घर की मंदिर में मातारानी की मूर्ती में या उनकी फोटो है तो वहां पर डश पर उसके बाद ही आप नई चूड़ीयों को धारन करिए और आपको एक चीज का हमेशा ध्यान रखना है कि मंगलवार और सनिवार को कभी भी चूड़ीया नहीं खरीदना है क्योंकि यह जो दो दिन है मंगल और सनिवार तो यह खरी दिन माने जाते हैं तो इस दिन चूड पर यह तो आपको तुरंत उतार के हाँथ से चूड़ी नहीं देनी है क्योंकि जो हमरी सकारात्मक उर्जा होती है चलिया तो आप देना चाहते है पुरानी चूड़ियां तो आप इसे धो ले ताकि उसका औरर समाप्त हो जाए उसकी जो इनरजी है वह अलग हो जाए फिर ये सिर्फ चूडी रह जाएगी, तो इस तरह की चूडी आप दूसरे को दे सकते हैं, इसके अलावा आप लाग की चूडीया भी पहन सकते हैं, क्योंकि ये सुबता को बढ़ाने वाली होती हैं, और ये बहुत अच्छी माने जाती हैं, और हम बात करते हैं कि चूडीया कब नहीं पहनना चाहिएं तो इस चीछ का विस्धित ध्यां रखें कि कुछ ऐसे समय होते हैं जो नहीं पहनना चाहिए उस समय पर अच्छा नहीं माना जाता है जैसा कि सुर्यस्त्रय कि समय स्वहागन ग्रहन के समय स्वागनिस्त्रियों को चूडियां नहीं पहनना चाहिए या फिर जब पंचक लगे होते हैं या फिर जब सोर सूतक होता है तो उस समय पर यह चूडियां हैं स्वागनिस्त्रियों को नहीं पहनना चाहिए इसके अलाबा आप जब भी सोर सूतक में होते हैं तो आपके समख्च जो भी माताएं बेहने हैं यानि कि आपकी ननद हो सकती हैं बेहन हो सकती हैं देवराने चठानी हो सकती हैं तो या फिर आपकी सासो मां हो सकती हैं तो आप उनसे चूड़ी पहनने के लिए जरूर कहिए वो पहने या ना पहने वो अलग बात है लेकिन ऐसा करने से आपके मन में उनके प्रती सम्मान का सूचक होता है यह सम्मान दरसाता है तो ऐसा आपको जरूर कहना चाहिए और चूड़ी पहनने के बाद जो भी हमारे पैर पढ़ने योग जो भी महिला हैं तो उनके पैर जरूर चूना चाहिए उनका आशिरवाद लेना चाह लिए हम उनकी सम्मान पूरा पैर छुटे थे तो आज तो हम घर में खुद चूड़ी पहन लेते हैं लेकिन हमसे जो भी बड़े जाने हैं जो भी सम्मानि इमेहें लाइं हमसे बढ़ी हैं ब्रद हैं तो उनके जरूर पैर छुट चाहिए इसके लाबा जब भी के काल में यानि संध्या काली नहीं पहनना चाहिए और साथ ही इसके अलावा आपको एकदम हाथ खाली करके चूड़ी नहीं पहनना चाहिए क्योंकि अच्छा नहीं माना जाता है जो चूड़ी पहनाने वाले लोग होते हैं तो भी क्या करते थे एक लाश्ट की चूड़ी ब प्रुपटा ये जिए।